अपने आफस और भड के लिए बयां के चलते हमेशा सुर्क्या बटोरने वाली ड्रामा कुईन राकी सावन के लिए चर्चे में रहना कोई आम बात नहीं पर इस बार तो राकी ने वो कर दिखाया है जिसे करने की उमीद सिफ राकी से ही की जा सकती है जी हां राकी ने 20 जूलाई को मुंबई की JW मेरिट में एक NRI से चोरी चुप्य शादी कर ली अबे दीपक कलाल हराम खोर कुटे कमीने अबे हिजडे तु एक नंबर का हिजडा है तु मेरे पती को हिजडा बोलता है साले कुटे हां मैं तो प्रभू में हूँ गाली नहीं दे सकती हूँ मेरी शादी हुई है मैंने सब को कहा blessing करो तेरी पिछवाड में अगर इतनी हिम्मत है आजा मैं तो जललकार तु मेरे पती के पास तुझे पता चलेगा कि कौन हिजडा है कुटे हां दिपक कलाल बिखारी साले कुटे चौक गए ना आप भी वही तो अरे भाई ये राखी है इन्हें तो छीक भी आये तो ये सोशल मीडिया को सर पर उठा लेती है और इतनी बड़ी बात इन्होंने बाहर ना आने दी इसक पीछे तो कोई तो राज होगा लीजे इस राज का खुलासा तो राखी के एक्स प्यान से दिपक कलाल ने कर दिया लीजे आप भी सुन लीजिए डाखी सावंध बहुत हो गया तेडा ये नाचक और क्या बोले मैंने का वह जो एक करोड विर्माइं तो ली क्यों ली तुने क्या बोली कि ये जो वेनिक है उसके प्रेपरेशन के लिए तु वह एक करोड ली और वह जो दें करोड की अंगू थी मैंने तुझे दी है वो अगर तु मेरे एक करोड में दोक्ताई तु मेरे मेरे ममी को तेरे साथ ने गला दुपाई यो पैसा नेगी देंगे ना पैसा क्या दबाओ में गला बोल जबाद में बोल राखी को बोल पैसा देने को ममी बोल बोल पैसा दे दो अरे भाई इसका जवाब राखी के पास ना हो ऐसा तो हो नहीं सकता तो सुनिया खुद राखी से पैसा तो मैं सब शॉपिंग में खर्च हो गया है अरे भाई तो ये बात है जिसके वज़े से राखी ने शादी की खबर अपने चाने वालों से चुपाई पर जब उनसे ये बात पुची गई तब उन्होंने बड़ी ही सफाई से कह दिया कि उनके पती रितेश को कैमरे पर आना नहीं पसंद अरे भाई पैसे एक से लेकर शादी दूसरे से करना इसकी उमीद भी हम बस राखी आप से ही कर सकते हैं वैसे बताने को तो और भी बहुत कुछ है पर हर चीज कैमरे पर दिखाई नहीं जा सकती आशा करते हैं कि आप समझ ही गए होंगे चलिए फिलाल लेते हैं अलवीदा फिर लोटेंगे ऐसे ही मज़ेदार खबर के साथ कि आप सकते हैं